जब kishore kumar स्टूडियो पहुंचे तो उन्होंने देखा कि एक नई महिला गायिका को एक गाना गाने के लिए मजबूर किया जा रहा था, क्योंकि उस दिन उस गाने की मुख्य फीमेल लीड सिंगर रिकॉर्डिंग के लिए नहीं आई थी। kishore kumar ने सबके सामने आपत्ति जताई और महेश भट्ट, जो उस फिल्म के निर्देशक थे, उनसे कहा, आप नई प्रतिभाओं के साथ ऐसी चीजें कैसे कर सकते हैं? उस दिन किशोर दा के साथ महिला गायिका कौन थी और किशोर दा का विरोध कितना असरदार था उस दिन, सब कुछ जानेंगे दोस्तों आज के इस रोचक एपिसोड में। प्रिय मित्रों, janta talkies में आपका स्वागत है। यह 80 के दशक के मध्य की बात है जब किशोर दा रिकॉर्डिंग में काफी व्यस्त रहते थे। एक दिन जब किशोर दा एक गाना रिकॉर्ड करने के लिए महबूब स्टूडियो गए तो वहां उन्हें अनुपमा देशपांडे बैठी हुई मिली। किशोर दा को देखकर अनुपमा देशपांडे तुरंत खड़ी हो गईं और आशीर्वाद लेने के लिए किशोर दा के पैर छुए। किशोर दा ने मुस्कुराते हुए कहा, अरे अनुपमा, क्या तुम आज मेरे साथ गाना रिकॉर्ड कर रही हो? अनुपमा जी ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ किशोर दा, दरअसल फीमेल लीड सिंगर नहीं आ सकीं, इसलिए उन्होंने मुझे गाने को डब करने के लिए बुलाया। मेन वर्जन बाद में रिकॉर्ड किया जाएगा, वहां मैं नहीं रहूंगी। इसे और क्लियर करने के लिए दोस्तों, हिंदी सिनेमा में ऐसा कई बार हुआ है कि कुछ नए और स्ट्रगलिंग सिंगर्स को केवल एक गाने की शूटिंग के लिए गाना डब करने को कहा जाता था और मेन प्लेबैक सिंगर बाद में ऑडियो रिलीज से पहले आते थे और गाने का फाइनल वर्जन रिकॉर्ड करते थे। इन युवा प्रतिभाओं को शायद ही उन गानों के लिए कोई पहचान मिल पाई। 80 और 90 के दशक की दो प्रमुख महिला गायिकाएं अनुपमा देशपांडे और कविता कृष्णमूर्ति उस समय की प्रमुख पार्श्व महिला गायिकाओं के लिए गानों की डबिंग किया करती थीं। किशोर दा और अनुपमा देशपांडे की मुलाकात 32वें फिल्म फेयर पुरस्कार समारोह के दौरान हुई थी, जब दोनों ने फिल्म फेयर पुरस्कार जीता था। किशोर दा को फिल्म शराबी के गाने मंजिलें अपनी जगह है के लिए और अनुपमा देशपांडे को फिल्म सोहिनी महिवाल के गाने सोहनी चिनाब दी के लिए यह पुरस्कार मिला था।
मंजिलें अपनी जगह है, रास्ते।
अब वापस आते हैं महबूब स्टूडियो के अंदर किशोर दा और अनुपमा देशपांडे के पास। किशोर दा तब काफी गुस्सा हो गए जब उन्हें पता चला कि एक गायिका, जिसने हाल ही में एक गाने के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार जीता है, उनसे एक गाना डब करने के लिए कहा जा रहा है।
तुम गाना डब करने के लिए राजी क्यों हुए? अभी जाकर कहो निर्देशक से, तुम किसी भी गाने का केवल फाइनल वर्जन ही गाओगी। अब तुम्हारी एक मजबूत पहचान है, तुमने फिल्म फेयर पुरस्कार जीता है। किशोर दा थोड़ा चिढ़ गए। अब किशोर दा के गुस्से को देखकर अनुपमा देशपांडे काफी घबरा गईं। उन्होंने किशोर दा से अनुरोध किया, नहीं किशोर दा, मैं यह नहीं कह सकती, वरना वे लोग मुझे गाने डब करने के लिए भी नहीं बुलाएंगे। किशोर दा को आया गुस्सा। किशोर दा तुरंत संगीत निर्देशक राजेश रोशन जी और फिल्म के निर्देशक महेश भट्ट को बुलाया। वे दोनों दौड़ते हुए आए। किशोर दा ने सबके सामने कहा, मैं यह गाना नहीं गाऊंगा। सभी लोग बहुत ज्यादा हैरान हो गए। महेश भट्ट ने किशोर दा से इसके पीछे का कारण पूछा। किशोर दा ने स्टूडियो में सभी की ओर देखा और कहा, नए गायकों के साथ आप लोग इसी तरह व्यवहार क्यों करते हैं? आप अनुपमा से एक गाना डब करने के लिए कह रहे हैं, जबकि आप जानते हैं कि वह मेरे साथ युगल गीत गाने में काफी सक्षम हैं। अनुपमा एक पुरस्कार विजेता गायिका हैं। महेश भट्ट ने किशोर दा को उस फीमेल सिंगर का नाम बताने की कोशिश की, लेकिन किशोर दा ने महेश भट्ट को बीच में ही रोक दिया और कहा, मैं यह नहीं जानना चाहता कि मेरे साथ कौन गाने वाला था। अगर अनुपमा मेरे साथ गाना रिकॉर्ड करेंगी तभी मैं गाना गाऊंगा। सभी लोग तुरंत सहमत हो गए और बिना कुछ सोचे समझे अनुपमा देशपांडे और किशोर दा से उस दिन ही गाने का फाइनल वर्जन रिकॉर्ड करवा लिया। दोस्तों, फिल्म थी जैकी श्रॉफ और डिम्पल कपाड़िया स्टारर काश और गाना था o yaara।
प्यारों से है प्यारा, o yaara, प्यारों से है प्यारा।
दरअसल किशोर दा ने और एक नई फिल्म कब्जा के लिए भी एक गाना साइन किया था, जिसे फिर से महेश भट्ट द्वारा निर्देशित किया जाना था। किशोर दा ने कहा, उस गाने में भी मेरे अपोजिट फीमेल सिंगर अनुपमा ही होंगी। गाना था तुमसे मिले बिन चैन नहीं आता मैं क्या करूं।
तुमसे मिले बिन चैन नहीं आता मैं क्या करूं।
कुछ भी करो मुझे नींद नहीं आती मैं क्या करूं।
इस तरह अनुपमा देशपांडे को उस शाम किशोर दा से बहुत बड़ा समर्थन मिला, जिसने उनके करियर को 80 के दशक में काफी हद तक बूस्ट किया। और ये किस्सा खुद अनुपमा देशपांडे ने काफी पहले एक इंटरव्यू में भी बताया था।
o yaara tu से है प्यारा।
तो ये था दोस्तों किशोर दा की महानता का एक और उदाहरण। किशोर दा हमेशा चाहते थे कि नए कलाकारों को अपनी हुनर दिखाने का सही मौका मिले। वह एक सच्चे सज्जन व्यक्ति थे जिन्होंने बिना किसी शर्त के फिल्म इंडस्ट्री में हर किसी की मदद की। इसीलिए किशोर दा एक पवित्र आत्मा थे।
या तुम्हारी आंख नहीं जाती मैं क्या करूं?
कुछ भी करूं मुझे नींद नहीं।
आशा है आज का ये एपिसोड आपको पसंद आया होगा।
आज के लिए बस इतना ही।
किशोर दा द्वारा लिए गए निर्णय पर कमेंट करें और यदि आपने आज के एपिसोड का आनंद लिया है तो कृपया वीडियो को लाइक और शेयर करें, janta talkies को सब्सक्राइब करें और हमसे हमेशा जुड़े रहें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।